नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे अपने बैंक का Swift Code हम कैसे पता कर सकते हैं। इसके साथ ही Swift Code की ज़रूरत हमें कब और क्यों होती है। सो let's start it. अगर आपका बैंक आपके घर के बहुत ही नज़दीक है तो आप बैंक में सीधा जाके आप Swift Code ले सकते हैं। इन दी केस आपको बैंक में Swift Code नहीं मिलता है तो आप घर बैठे अपने बैंक का Swift Code पता कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसको ओपन करना है।
तो जैसे आप उस लिंक को ओपन करोगे तो आप एक ऑफिशियल वेबसाइट पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है एंड एक ऑप्शन आपको सर्च करना है, search for a Swift code. तो इस ऑप्शन के नीचे आपको कुछ ड्रॉप डाउन ऑप्शन दिखाई देंगे। तो जो सबसे पहला ड्रॉप डाउन है वहाँ पे आपको आपके कंट्री का नाम सेलेक्ट करना है। जो सेकंड वाला ड्रॉप डाउन है वहाँ पे आपको जो भी आपका बैंक है वो आपको सेलेक्ट करना है। सपोज़ मेरा बैंक का नाम SBI है तो मैं SBI सर्च करके यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा। अगर मेरा bank other than SBI जैसे ICICI, BOI है तो आप ये ऑप्शन भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसके बाद जो थर्ड जो ड्रॉप डाउन है इसमें आपको सिटी का नाम सेलेक्ट करना है, जो भी आपकी सिटी है उसका नाम आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। और जो लास्ट ड्रॉप डाउन है यहाँ पे आपको आपके बैंक का ब्रांच कोड सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं आप ही एक कोड सेलेक्ट कर लेता हूँ।
यहाँ पे ब्रांच कोड सेलेक्ट करना बहुत ही मुश्किल काम है क्योंकि सारे बैंक का Swift Code नहीं रहता है। तो सपोज़ मेरा बैंक विलेज में है जिसका Swift Code अवेलेबल नहीं है, तो अगर आपको International Payment रिसीव करना है तो जो भी आपका हेड ब्रांच है उस हेड ब्रांच का कोड यूज़ करके आप Swift Code फाइंड कर सकते हैं। तो जैसे आप ब्रांच कोड यहाँ पे इंटर करोगे या सेलेक्ट करोगे तो आपका Swift Code डिटेल्स यहाँ पे शो होगा। तो यहाँ से आप ये Swift Code यूज़ कर सकते हो।
तो इस तरह से ऑनलाइन आप आपके बैंक का Swift Code पता कर सकते हैं। तो अभी हम जानेंगे Swift Code की ज़रूरत क्यों और कब होती है। अगर आप यूट्यूब या तो फिर एडसेंस से कुछ पैसे अर्न करते हो तो आपको Swift Code सबमिट करना पड़ता है एडसेंस में, तभी आपका जो पेमेंट है इंटरनेशनली ट्रांसफ़र होता है और वो आपके बैंक अकाउंट में आ जाता है। अगर आपके बैंक का Swift Code अवेलेबल नहीं है तो जो भी आपका हेड ब्रांच है उसका Swift Code आप यूज़ कर सकते हो, वो Swift Code आप एडसेंस में सबमिट कर सकते हो। जब भी एडसेंस आपका पेमेंट इंटरनेशनली ट्रांसफ़र करेगा तो सबसे पहले आपका पेमेंट आपके हेड ब्रांच में आएगा, उसके बाद हेड ब्रांच वो पेमेंट ट्रांसफ़र कर देगा आपके ब्रांच में।
तो अभी हम Swift Code का जो कंप्लीट ब्रेकडाउन है उसको देखेंगे। तो suppose one of the Swift code, ये अपना एक Swift Code है, इसमें जो फर्स्ट फोर डिजिट है ये आपका Bank कोड रहेगा और उसके बाद के जो टू डिजिट्स हैं ये आपका कंट्री कोड रहेगा। उसके बाद के टू डिजिट्स आपका लोकेशन कोड रहेगा। उसके बाद का जो एक डिजिट्स है वो आपका कोड स्टेटस है, मीन्स एक्टिव कोड और code is not active, so that code status आपका वन डिजिट का होगा। उसके बाद जो आपका थ्री डिजिट्स है ये आपका ब्रांच कोड रहेगा। तो इस तरह से ऑनलाइन आप किसी भी Bank का Swift Code पता कर सकते हैं। जिस Bank का Swift Code अवेलेबल नहीं है उस उस Bank का जो भी हेड ब्रांच है उस Bank का Swift Code आप यूज़ कर सकते हो एडसेंस पेमेंट के लिए।
सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये जो वीडियो है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिए। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching our videos. Bye.